यह से थे वे? प्रेरक प्रसंग. एक नन्हे नाम का बालक अपने साथियों के साथ स्कूल से घर लोट रहा था. रास्ते में आम का एक बाग दिखाए दिया. बच्चों का मन हुआ, क्यों ना उस बाग में जाकर फल तोड़ कर खाए जाएं? सब बच्चे तयार हो गए. नन् बच्चे माली से नजर बचा कर आम तोड़ने लगे. लेकिन नन्हे चुपचाप एक कोने में खड़ा रहा. साथियों ने उकसाया, अरे बुच्चा क्यों खड़ा है नन्हे? तू भी क्यों नहीं दोजार आम तोड़ लेता? लेकिन नन्हे की दिल ने चोरी से आम तोड़ नन्हे की आज्या नहीं दी. इसी बीच एक खिले हुए गुलाब के फूल पर नन्हे की नजर पड़ी. सुन्दर फूल को देखकर नन्हे का जी ललचा गया और उसने गुलाब का फूल तोड़ लिया. तभी बाख का माली डंडा बजाते हुए आधम का. उसे देखते ही सा सारे लड़के तो भाग खड़े हुए लेकिन नन्हे जहां का तहां खड़ा रहा. माली ने उसे पकड़ लिया और कहा कहा है तेरा घर? चल मैं तुझे तेरे पिताजी के पास ले चलता हूँ. नन्हे सहमते हुए बोला मेरे पिताजी अब इस दुनिया में नहीं है. बालक इसे गलत काम नहीं करने चाहिए. अच्छे बच्चों को ही साती बनाओ. बेटा अच्छे बच्चे बनो. नन्हे को लगा जैसे माली के रूप में सही रहा बताने वाला कोई गुरू खड़ा है. उसने उसी समय तैय किया कि मैं अच्छा बच्चा बनूंगा. यह नन्हे को दूसरे प्रधान मंतरी बने. संदेश गलत कामों से दूर रहकर हमें अच्छे बच्चे बनना चाहिए.